दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि देश भर में जीएसटी आने के बाद जो है डोमेन और होस्टिंग के चार्जेस बढ़े हैं, यानी कि हर एक फ्रेश परचेज पे या रिन्यूअल पे आपको जीएसटी चार्जेस देने होते हैं। हालांकि हमारा ये वीडियो जीएसटी के ऊपर नहीं है, तो आइए मुद्दे की बात पे आते हैं। मेरा जो डोमेन है बिग रॉक पे आ, से मैंने परचेज किया हुआ था और अभी उसका जो है टाइम एक्सपायर हो गया और मुझे उसको रिन्यूअल करवाना था, लेकिन उससे पहले ही मुझे मेल आता है कि हमने चार्जेस बढ़ा दी हैं। बिग रॉक की तरफ से मुझे यह मेल आया, तो मैंने सोचा कि क्यों ना अपना डोमेन जो है अब ट्रांसफ़र कर लूँ Hostinger पे, क्योंकि मेरी सारी साइटें जो है Hostinger पे ही होस्टेड हैं और डोमेन भी मैंने धीरे धीरे अब वहीं पे ट्रांसफ़र करना शुरू कर दिया है, क्योंकि एक ही जगह एक ही डैशबोर्ड में आपको सारा एक्सेस मिल जाता है, तो चीज़ें आसान हो जाती हैं और नो डाउट इनकी सर्विसेज भी बहुत बढ़िया हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपने बिग रॉक से डोमेन परचेज किया हुआ है तो आप किस तरीके से उसको Hostinger पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
अगर अगर।
नमस्कार दोस्तों, मैं नीतीश, nitishverma डॉट कॉम से और स्वागत करता हूं आपका इस वीडियो में। पूरा प्रोसेस दिखाने के लिए अभी मैं ले चलूँगा आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, जहां हम देखेंगे कि किस तरीके से आप जो है बिग रॉक से अपना डोमेन ट्रांसफ़र कर सकते हैं Hostinger पे। इसके बारे में मैंने एक कंप्लीट डिटेल ब्लॉग पोस्ट भी दी हुई है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां जाके भी स्टेप बाय स्टेप इसको देख सकते हैं और मदद ले सकते हैं। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ।
दोस्तों यहाँ मैं आ गया हूँ अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहाँ मैं अपने बिग रॉक जो है कंट्रोल।
कोई ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ से हमारा काम अब से अपने ख़त्म होता है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बिग रॉक डोमेन को ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपने Hostinger पे। तो अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।